Zaggle की रेवेन्यू की बात करें 46 परसेंट का, मुनाफे की बात करें तो वो डबल से ज़्यादा हुआ है, एक सौ तिरपन परसेंट का उछाल है और मार्जिन भी थोड़ा सा कंपनी ने इंप्रूव किया है। नतीजों को कहाँ से सहारा मिला, आगे आय को लेकर, मुनाफे को लेकर किस तरह की विजिबिलिटी है, किस तरह के ऑर्डर्स मिल रहे हैं, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कंपनी के MD and CEO Avinash Godkhindi जुड़ गए हैं। अविनाश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपका ETNowSwadesh पर। पहले तो इतने अच्छे नतीजों के लिए आपको बधाई भी। आपसे सबसे पहले यही जानना चाहेंगे अविनाश जी, ये जो मुनाफे में एक सौ तिरपन परसेंट का जंप आया है, ये कैसे आया है? आपने ऐसा क्या किया कि जो डबल से भी ज्यादा, ऑलमोस्ट ढाई गुना मुनाफा हो गया आपका?
बहुत बहुत शुक्रिया आपका अभिषेक जी और आपके चैनल का, हम हमको ये मौका दिया है आपने जुड़ने के लिए। तो ये जो मुनाफा कभी बढ़ता है और कभी थोड़ा थोड़ा कम बढ़ता है या घटता है, इसके कई कारण होते हैं। इसमें जो हमारा जो SaaS fintech का क्षेत्र है, इसमें सालों से हमने मेहनत करी है, तकरीबन तेरह साल हो गए हमको, और उन सालों की मेहनत जो है वो अभी रंग ला रही है। काफी सारी कंपनियाँ और काफी सारे जो बैंक्स हैं जिनके साथ हम पार्टनरशिप करते हैं, आज हमारे साथ चौदह बैंक्स जुड़ी हुई हैं और पिछले सत्र में ही हमने तीन पीएसबी बैंक्स ऐड किए थे, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, जैसे Punjab national bank, Indian bank और केनरा बैंक, इन तीनों के साथ हमारी एम्पैनलमेंट हुई। एक्सिस बैंक के साथ हमने हमारा रिश्ता जोड़ा, हमने बिजनेस करना शुरू करा। तो बड़ी-बड़ी बैंक्स हमारे साथ जुड़ रही हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हमारे साथ बिजनेस कर रही हैं। तो ये सारी जो नेटवर्क इफेक्ट्स हैं वो अभी किक इन हो रही हैं हमारे बिजनेस में। मेहनत हमने तो सालों से करी है, पर जो मेहनत है वो अभी रंग ला रही है, तो इसीलिए मुनाफा जो है वो काफी अच्छा नतीजा है।
अविनाश जी, आप कहीं ना कहीं फिनटेक वाली कंपनी है, मार्जिन हम देख रहे हैं कि आपने दस परसेंट का रिपोर्ट किया है। आप जरा बता पाएंगे कि सस्टेनेबल मार्जिन क्या होगा अगले हम कुछ सालों की बात करें तो, और क्या आप पंद्रह परसेंट के मार्जिन पर लौटने को लेकर आपको उम्मीद है, कब तक हो पाएगा ये?
देखिए, मार्जिन तो इस, इस टाइप के बिजनेस में आपका मार्जिन आने वाले सालों में बढ़ता ही जाएगा। मार्जिन बढ़ने के कोई, ना बढ़ने के कोई रीजंस नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं कितने ज्यादा ट्रेंड्स हैं डिजिटाइजेशन के, कितना ज्यादा कंपनियों पे अभी दबाव है कि वो कंप्लायंट रहें, वो सारी चीजों को ब्लैक एंड व्हाइट में करें, सारे ऑडिट ट्रेल्स मेंटेन करें। और इन चीजों को कैसे करेंगे आप? कागज पत्री पे तो कर ही नहीं सकते हैं, और कितना एक्सेल ईमेल पे आप ये चीजें नोट डाउन करते रहेंगे। आपको एक सिस्टम चाहिए, एक सिस्टम ऑफ इंफॉर्मेशन चाहिए और ऐसा सिस्टम चाहिए जो सिर्फ आपके जो अकाउंटेंट हैं वो उसको अपडेट नहीं कर रहे हैं। जैसे आपकी ईआरपी होती है, ये इंफॉर्मेशन आपके बिल्स हैं, आपके इनवॉइसेस हैं, ये तो हर एक एम्प्लॉय के पास आती हैं, वो कैसे उसको फीड करेंगे? वो उसको फीड करने के लिए उनके पास कोई एक सिस्टम की जरूरत है। तो ये नीड जो है बहुत सेक्युलर ट्रेंड है अक्रॉस बोर्ड, हर जगह ये नीड है और उस ट्रेंड पे हम राइड कर रहे हैं, उस वेव पे हम राइड कर रहे हैं। तो आने वाले सालों में आप देखेंगे कि मार्जिन जो है वो काफी ही एक्सपैंड होंगे। ये आने वाले दो सालों में हमारा फोकस जो है वो मार्केट शेयर कैप्चर करने में है। हमारा फोकस इस चीज पे है कि हम ज्यादा से ज्यादा निवेश करें अपने प्रोडक्ट्स पे, अपने लोगों पे, अपनी रीच पे, और मार्केट शेयर जो है अपना बढ़ाएँ। थोड़ा बहुत हमारा निवेश होगा मार्केटिंग या एजुकेशन पे कि लोग समझें कि इसके फायदे क्या हैं कंपनियों में और एम्प्लॉइज के लिए वो ये क्यों यूज करें, तो उसमें हमारा थोड़ा निवेश जाएगा। पर आने वाले सालों में अगर आप मीडियम टू लॉन्ग टर्म देखते हैं तो यहाँ पे तो मार्जिन एक्सपेंशन की काफी उम्मीद है।
जी। ठीक है अविनाश जी, वक्त की कमी है, एक छोटा सा सवाल और उसका छोटा सा जवाब चाहेंगे। आपने कहा कि मार्केट शेयर बढ़ाने पर आपका फोकस रहेगा, ये मार्केट शेयर आप बढ़ाएंगे कैसे? क्या आप कोई इनऑर्गेनिक कोई योजना बना रहे हैं, कोई एक्विजिशन को लेकर, किसी पार्टनरशिप को लेकर आप कुछ तैयारी कर रहे हैं, आप कैसे करेंगे आप ये?
तो छोटा सवाल नहीं है ये, पर मैं संक्षेप में आपको जवाब देने का प्रयत्न करूंगा। हमने ऑर्गेनिक ग्रोथ के हिसाब से 45 टू 55% आने वाले साल में ग्रोथ की गाइडेंस दी है। पहले 40% था, अभी 45 टू 55% दे रहे हैं। और दो सालों में हमने ये, ये एक्सपेक्टेशन जाहिर किया है कि हम डबल होंगे, हम हमारे बिजनेस को डबल करेंगे। तो ये हमारे एक्सपेक्टेशंस हैं। इसके लिए पार्टनरशिप्स भी हैं, इसके लिए हमारा खुद का मोमेंटम है, जो हमारे हमने इतने सालों में पार्टनरशिप्स किए हैं उनका जो अभी बेनिफिट मिल रहा है, और हमारे खुद की जो सेल्स फोर्स है, जो टीम है, जो कॉन्ट्रैक्ट साइन करते आई है इतने साल, उसमें जो मोमेंटम है, क्रॉस सेल, क्रॉस सेल हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि तीन प्रोडक्ट हैं हमारे, बहुत सारे कंपनियां सिर्फ एक ही प्रोडक्ट ले रही हैं, तो हम उसको उसमें क्रॉस, क्रॉस सेल में भी मेहनत कर रहे हैं और अच्छा रिजल्ट भी देख रहे हैं उसमें। जहां तक इनऑर्गेनिक ग्रोथ की बात है, वो चेरी ऑन द केक है, इसके ऊपर है, और उस पे भी हम काफी सारे अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर कर रहे हैं, बातचीत जारी है, और जैसे उस पे कोई फाइनल डिसीजन होता है हम आपको इतला करेंगे।
जी। हम्म। परफेक्ट, ठीक है अविनाश जी, बहुत शुक्रिया सर, बातचीत करके आपसे बहुत अच्छा लगा, बहुत ही क्लैरिटी के साथ, बहुत ही बारीकी के साथ आपने अपने नतीजों को भी समझाया और आगे का आउटलुक भी हमारे सामने रखा, हमारे दर्शकों के लिए आपने उसको बताया। Thank you so much sir.